आप सभी का हमारे चैनल में फिर से स्वागत है। आज का हमारा वीडियो है सरकार के Denial के बारे में। पिछले 10 सालों में और अभी भी सरकार किसी भी इंसिडेंट को पहले से ही ब्रश ऑफ कर देती है और मानती ही नहीं कि ऐसा कुछ हुआ भी है। और उसके बाद सिर्फ यही नहीं, हर आवाज़ उठाने वाले को देशद्रोही, चाइना से फंडिंग, जॉर्ज सोरोस आदि आदि जाने क्या क्या सुनना पड़ता है और उसके ऊपर देश की छवि धूमिल करने का आरोप भी लगता है। हमारी सरकार जो पहले से ही Denial मोड पर रहती थी, चुनाव के बाद वो और ज़्यादा Denial मोड में रहने लगी। 4 जून को जब लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आया तब किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला था, तो बहुत दिन तक हमारी रूलिंग पार्टी को विश्वास ही नहीं हुआ कि उसकी भी मेजोरिटी नहीं है। चुनाव के पहले Rahulgandhi के लिए modi जी कहा करते थे कौन राहुल, और ये भी कहते थे कि कांग्रेस को अब दर्शक दीर्घा में बैठना पड़ेगा। पर विपरीत परिस्थितियों के बाद भी कांग्रेस पार्टी ने 99 सीटें तो जीती ही, साथ में Rahulgandhi को लीडर ऑफ अपोजिशन का पद भी मिल गया। चुनाव के बाद ये प्रोजेक्ट किया गया कि बीजेपी चुनाव जीत गई है, जबकि बीजेपी भी 272 के नंबर से काफी पीछे थी और उन्होंने नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू के सपोर्ट से सरकार बनाई। पर आज भी एटीट्यूड में कोई कमी नहीं है। तो सबसे पहले Denial आया है मेडिकल की यूजी के लिए होने वाली neet की परीक्षा के पेपर लीक का Denial का। इधर सरकार बनने वाली थी और उधर मेडिकल स्कूल की यूजी के लिए जो पेपर होता है neet, उसका पेपर आउट हो गया। पर neet के पेपर को देने वालों की संख्या 23 लाख है और हमारे यहाँ कितने अच्छे दिन आ चुके हैं कि 67 बच्चों के 720 नंबर, जो कि मैक्सिमम मार्क हैं। 1563 बच्चे ऐसे थे जिनको समय के नुकसान होने की वजह से ग्रेस मार्क्स दिए गए थे, जो कि आज तक कभी हुआ ही नहीं। और दो बच्चों ने वो कर दिया जो संभव ही नहीं था, यानी कि 718 और 719 नंबर को स्कोर किया। यह हमें ध्यान देना चाहिए कि neet के पेपर में निगेटिव मार्किंग भी होती है। Denial का मौका तब आया जब Rahulgandhi ने जांच की मांग कर दी और 13 जून को हमारे शिक्षा मंत्री ने कह दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं। और मंत्री जी ने ये भी कहा कि कांग्रेस राजनीति कर रही है, जो उसकी पुरानी आदत, और राजनीतिक रोटियां सेकने की बजाय कांग्रेस को देश के विकास में योगदान देना चाहिए और ये भ्रम फैलाने की कोशिश है आदि आदि। पर 17 जून को उन्होंने मान लिया कि पेपर में खामियां थी और बच्चों की मांग जो neet का री एग्जाम कराने को लेकर थी उस पर अभी भी सस्पेंस बरकरार है। सरकार कहती है कि neet का री एग्जाम नहीं होना चाहिए क्योंकि इससे जेन्युइन बच्चों का नुकसान होगा। और यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि डिमांड ये थी कि neet यूजी का पेपर कैंसिल हो और सरकार ने जेआरएफ असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी के लिए होने वाले नेट के एग्जाम को कैंसिल कर दिया, सीएसआईआर नेट को भी कैंसिल किया और मेडिकल स्कूल के पीजी क्लासेस में एडमिशन के लिए होने वाली परीक्षा की तारीख को आगे बढ़ा दिया। मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है और अब सुप्रीम कोर्ट ने भी माना है कि हाँ, neet के पेपर में कमियां तो हैं और कोर्ट ये जानना चाह रही है कि कमियां किस एक्सटेंट तक हैं। 18 जुलाई पे इस केस पे सुनवाई फिर से जारी होगी। और उसके बाद बारिश के आने से अगली पोल खुल गई जिसका Denial हो गया। Ayodhya में होने वाला खराब निर्माण, 23 और 25 जून को पहली बारिश के बाद राम मंदिर को जाने वाला रामपथ पानी में डूब गया और कई जगह गड्ढे भी हो गए और यही नहीं, आसपास के घरों में पानी भी भर गया। और राम मंदिर के मुख्य पुजारी ने मंदिर में पानी टपकने को लेकर चिंता जताई थी। उनका ये कहना था कि मानसून जब तेज होगा और अगर कुछ नहीं किया गया तो मंदिर में पूजा अर्चना करना भी मुश्किल हो जाएगा। पर मंदिर को बनाने वाली श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ने इसे खारिज कर दिया। राम मंदिर ट्रस्ट के नृपेंद्र मिश्रा ने ये कहा कि मंदिर में अभी ऊपर वाले माले पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है और जब छत बन जाएगी तो मंदिर में पानी आना बंद हो जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा कि ऐसा कुछ नहीं है। टेम्पल मैनेजमेंट का कहना है कि पानी जंक्शन बॉक्स के थ्रू होके आया था और ऐसा लगा कि पानी टपक रहा है और ज्यादातर इंडियन सिटीज का हाल बरसात में ऐसा ही होता है। और उसके बाद Rahulgandhi ने लोकसभा में भाषण दिया और ऐसा हो ही नहीं सकता कि उनके भाषण को कंट्रोवर्शियल ना बनाया जाए।
हिंदू हिंसा नहीं फैला सकता, हिंदू नफरत नहीं फैला सकता।
अपने भाषण में Rahulgandhi ने साफ कहा था कि हिंदू हिंसक नहीं है, वो ना तो हिंसा फैला सकता है और ना ही नफरत फैला सकता है। और ये भी कहा था कि अहिंसा हमारा प्रतीक है। और उन्होंने ये भी कहा था कि बीजेपी जो अपने को हिंदू कहती है दिन रात नफरत फैलाती है।
और बीजेपी 24 घंटा नफरत, हिंसा, नफरत।
modi जी ने बीजेपी से जुड़ी इस बात को सभी हिंदुओं से जोड़ दिया और फिर काम पे लग गए बहुत सारे लोग झूठ को फैलाने में।
पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना ये गंभीर विषय है।
बीजेपी को आपको नहीं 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 नहीं, नरेंद्र modi जी पूरा हिंदू समाज नहीं है, बीजेपी पूरा हिंदू समाज नहीं है, आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं है।
बाद में Rahulgandhi ने क्लियर भी किया कि modi जी, आरएसएस और बीजेपी पूरा हिंदू समाज नहीं है। IT cell और बीजेपी के मेंबर तो एक्टिव हो ही गए, पर सबसे ज्यादा एक्टिव हुआ बिका हुआ मीडिया और Rahulgandhi को इस वीडियो को trim करके जगह जगह चलाया जाने लगा। बाद में शंकराचार्य ने भी इस बात को बताया कि Rahulgandhi ने अपने भाषण में ऐसा कुछ भी नहीं कहा। अगला Denial आया है 4 साल के लिए सेना में रखे जाने वाले अग्निवीरों के बारे में। agniveer और सेना में रेगुलर एंट्री पाने वाले लोगों का काम एक जैसा ही है, पर उसके बाद भी उनको मिलने वाले लाभ में अंतर है। Rahulgandhi ने जैसे ही लोकसभा में agniveer को मिलने वाले कॉम्पनसेशन का मुद्दा उठाया, राजनाथ सिंह ने उसको डिनाई कर दिया और उन्होंने ये भी बताया कि अमेरिका और ब्रिटेन में ऐसी स्कीम चल रही है, जबकि वहां ऐसा कुछ नहीं है। agniveer को शहीद का दर्जा भी नहीं मिलता है। और बाद में अपने क्लेम को सही साबित करने के लिए उन्होंने एक नहीं बल्कि 2 वीडियो डाले, जिसमें उन्होंने शहीद हुए agniveer के पिता और परिवार वालों से बात की। अब ये तो किसी ने सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है। गोदी मीडिया की एंकर ने Rahulgandhi को विलेन बनाने की कोशिश करी, पर उसको वहां के लोगों ने पकड़ लिया और उसके बाद तरह तरह के आरोप लगाए गए, जैसे कि Rahulgandhi सेना का मनोबल तोड़ना चाहते हैं आदि आदि। सेना में भी बहुत सारे लोगों ने इस स्कीम को वापस लेने पर जोर दिया था। अभी पहले agniveer की कॉम्पनसेशन का मुद्दा शांत नहीं हुआ तो Rahulgandhi ने दूसरे agniveer का वीडियो डाल दिया। कोई जवाब ना होने पे agniveer स्कीम के फायदे गिनाए जाने लगे और बाद में वो हर मुद्दे की तरह हिंदू मुसलमान पर आ गया। आजकल कीर्ति चक्र से सम्मानित शहीद के माता पिता भी निशाने पर हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी प्रॉब्लम को Rahulgandhi से डिस्कस कर लिया। अब Rahulgandhi को इतना शौक है कैमरा और फोटोग्राफी का कि वो नई दिल्ली स्टेशन गए और अपने साथ लोग भी लेके गए और कैमरामैन लेके गए शूट करने के लिए।
और ये कलाकार थे लोको पायलट यानी कि ड्राइवरों का रोल करने के लिए। यह आरोप जो उनके ऊपर लगा था जब वो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन गए थे लोको पायलट की समस्याएं जानने के लिए। लोको पायलटों से उन्होंने उनकी समस्याओं के बारे में डिस्कस किया था, जिसमें रेस्ट एक बहुत बड़ा इशू था। लोको पायलट्स ने अपनी वर्किंग कंडीशन के बारे में भी बात करी थी। बात करने वालों में यूनियन के लोग भी थे। बाद में न्यूज़ नेशन नाम के चैनल ने उन लोगों का इंटरव्यू भी लिया था।
मेरा नाम AK Raut, मैं लोको पायलट सोनपुर मंडल ECR से हूं और मैं All India Loco Running Staff Association का जनरल सेक्रेटरी हूं।
राहुल जी के आने की कोई इन्फॉर्मेशन थी आपके पास?
एक ऐसा था कि कोई सांसद आ रहे हैं, ये जानकारी थी कि कोई सांसद आ रहे हैं, वो लोको पायलट्स के वर्किंग के बारे में, उनकी लाइफ, उनके प्रॉब्लम्स के बारे में जानना चाहेंगे, बट ये नहीं मालूम था कि राहुल जी ही आ रहे हैं। लेकिन ये
उत्तर रेलवे के CPRO ने बोला कि ये बाहर की लॉबी के लोग थे। यहाँ पे सवाल ये है कि क्या रेलवे अपने लोगों को भी नहीं पहचानती है और कोई भी नई दिल्ली स्टेशन पे ऐसे जाके शूटिंग कर सकता है? Rahulgandhi ने उनको आश्वासन दिया था कि वो उनकी बात जरूर उठाएंगे। इसके बाद सरकार की एंट्री होती है और हर बार की तरह वो Denial में लग जाती है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव का कहना था कि इस तरीके से रेलवे एम्प्लॉइज को डिमोरलाइज करने का प्रयास है वो सफल नहीं हो पाएगा। इससे पहले दिल्ली में उन्होंने मजदूरों के साथ मिलकर मजदूरों के साथ काम भी किया। उनके मुताबिक किसी भी काम की समस्या को समझने के लिए उस काम को करना आवश्यक। उसके बाद Rahulgandhi Manipur भी गए थे, जिसको लेकर भी बहुत तरह की कंट्रोवर्सी की गई। ये भी कहा गया कि जब सब ठीक है तो वो वहां क्यों गए। और हर बार की तरह सरकार के चाटुकार चैनल सरकार की मदद के लिए आगे आ गए। हमारी सरकार ये बात समझती नहीं कि काम करने पे कमियां आती ही हैं, कमियां मान के उनको दूर करना ज्यादा अच्छा है बजाय उनको नकारने के। सरकार पब्लिक के लिए काम कर रही है और उसके लिए जवाबदेह भी है और उनसे सवाल भी पूछे जाएंगे, चाहे ये सवाल पब्लिक पूछे या पब्लिक के द्वारा चुने गए सांसद। ज्यादातर मेन स्ट्रीम में काम करने वाले चैनल के पत्रकार अब अपोजिशन पार्टी से सवाल पूछते हैं, सरकार से नहीं। तो अंत में हम फिर वही करेंगे जो हम हर बार करते हैं, अपनी मार्केटिंग करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके हमको ये भी बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अब हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.